हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, इस क्वेश्चन को देखें, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। So the most stable conformation of 2-Fluoroethanol is. So इसमें न्यूमैन प्रोजेक्शन में दिए हुए हैं चारों ऑप्शंस, और इसमें ये कहा गया है कि जो 2-Fluoroethanol है इसके सबसे स्टेबल कंफर्मेशन बताने हैं। नाउ 2-Fluoroethanol का जो मेन कैसे लिख सकते हैं आप, C H two, C H two and O H. जिन स्टूडेंट्स को इसका न्यूमैन प्रोजेक्शन बनाना आता है वेल एंड गुड, और नहीं तो आप क्या करें, सबसे पहले ये देखिए, ये कार्बन और इसके जो पीछे कार्बन है इसको सेंटर लिया गया है, राइट। तो ये एक कार्बन ये हो जाएगा, दो एच ये, एक एफ ये, एक सी ए, दो एच ये और एक कार्बन पे एक ओ एच, इस तरह से। सो इस तरह से इन्होंने क्या किया, एक कार्बन को फ्रंट वाला मान लीजिए और एक कार्बन को पीछे वाला मान लीजिए, और सपोज एच एच एफ यहाँ पे हैं और जो पीछे वाले हैं suppose H H and O H इस तरह है, राइट गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जिन स्टूडेंट्स को नहीं आता उस पर मैंने न्यूमैन प्रोजेक्शन पर गाइस एक वीडियो बनाई है, अब उसे आप अच्छी तरह से देखेंगे तो समझ में आएगा। सो कुल मिला के आपका न्यूमैन प्रोजेक्शन ये बन गया, लेकिन हमको इसमें स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताना है, राइट। नाउ गाइस जनरली आपको पता होगा कि जब भी आप न्यूमैन प्रोजेक्शन देखते हैं, राइट, सो न्यूमैन प्रोजेक्शन में एक तो जो आपका जो फॉर्म होता है इस तरह का फॉर्म होता है, राइट, जिसको आप स्टैगर्ड फॉर्म बोलते हैं, राइट, और दूसरा होता है जिसमें ये जो पीछे वाली वैलेंसीज हैं इनके एकदम पीछे होती है और इसको आप इक्लिप्स्ड पोजीशन बोलते हैं। इक्लिप्स्ड इसलिए क्योंकि इक्लिप्स क्या होता है कि फ्रंट वाले के एकदम पीछे, ये साइड में इसलिए दिखाई रहती है ताकि हम ये देख सकें कि इनके पीछे कुछ है। नॉर्मली ये इस बॉन्ड के पीछे ही होती है, राइट गाइस। ये तब है गाइस स्टैगर्ड फॉर्म जब सपोज आपके सारी की सारी वैलेंसी एच है, फॉर एग्जाम्पल सेम है मतलब, राइट। सो इस केस में क्या होता है गाइस, जो स्टेबिलिटी का ऑर्डर होगा स्टैगर्ड का इक्लिप्स से ज़्यादा होगा स्टेबिलिटी। वो इसलिए है गाइस बिकॉज इस केस में जो ये दो एटम्स जुड़े हैं, राइट, ये इनके आपस में जो टॉर्जनल स्ट्रेन होगा, ओके, और आपस में टकराते हैं, कॉलिजन होगा, और जिसकी वजह से कॉलिजन अगर इस कोलिजन से मेरा मतलब ये है कि देखिए जो आगे और पीछे वाले जो कार्बन है सी एच बॉन्ड, इनके जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है आपस में एक दूसरे को रिपेल करेंगे, राइट गाइज। सो इसका मतलब ये क्या है, थोड़ा सा अनस्टेबल हो जाएगा as compare to this staggered form, right guys. I hope आपको समझ पा रहे होंगे। और इस केस में क्या होगा, जो ये एटम्स हैं ये मैक्सिमम जो पॉसिबल डिस्टेंस है उस पर अटैच्ड है, राइट। सो ये हो गया आपका स्टैगर्ड, इस वजह से स्टेबल ज़्यादा हो जाता है। नाउ गाइज ये तो था कि जिसमें स्टैग ये दोनों सारे सेम है। लाओ जैसे अगर क्या हो, अगर हमारा जो ग्रुप है उसमें सपोज ये जी वन ग्रुप आ गया, कोई ग्रुप है दूसरा, राइट। सपोज ये आपका मिथाइल है, ज़्यादा आसानी होगी समझने, और यहाँ पे भी एक सी एच थ्री जुड़ गया, बाकी के सेम एच है। अगर मैं इस केस को कंपेयर करूँ दूसरी स्टैगर्ड फॉर्म को जिसमें सी एच थ्री और सी एच थ्री यहाँ पर आते हैं, राइट, अगर दोनों ही स्टैगर्ड फॉर्म है, लेकिन इसमें क्या होगा, अब देखिए क्या है कि जो दो बड़े ग्रुप्स हैं ये अगर अपोजिट पोजीशन पे हैं, इस पोजीशन को आप बोलते हैं एंटी, अगर ये थोड़ा सा पास में आ जाते हैं इसको आप बोलते हैं gauche form, G A U C H E. Now again क्योंकि ये दो बड़े ग्रुप अपोजिट पोजीशंस पे हैं, सो इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है एज कंपेयर टू इस वाले ग्रुप के, बिकॉज इसमें आपस में अगेन वही इलेक्ट्रॉन क्लाउड की वजह से थोड़ा सा रिपल्शन बढ़ जाता है, राइट गाइज, और स्ट्रेन बढ़ जाएगा मॉलिक्यूल में। सो इसकी वजह से जो आपकी स्टेबिलिटी है एंटी पोजीशन की ज़्यादा हो जाती है। इसी वजह से क्या होता है गाइज, जो इसमें एक ग्राफ बनता है, ग्राफ ज़्यादा ज़रूरी नहीं है क्वेश्चन के लिए, लेकिन मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए। अगर मैं एनर्जी डायग्राम बनाऊँ तो कुछ इस तरह से बनेगा, राइट। इसका मतलब क्या है, अब देखिए ये जो पोजीशन है ये सबसे स्टेबल पोजीशन है, मोस्ट स्टेबल। और जो ये एनर्जी डायग्राम में ये देखिए ये क्या है, इस तरह से है, ये ई है ऊपर और यहाँ पर जो कुछ नहीं, ये एनर्जी है। सो ये क्या है, लीस्ट स्टेबल, राइट। सो अगर मैं जो पिछला एग्जांपल मिथाइल वाला बताया था, तो इसमें अगर मैं स्टेबल बताऊं तो सबसे जो ज़्यादा स्टेबल होगा वो आपकी एंटी पोजीशन होगी, जिसमें C S three, C S three यहाँ पे होगा, ओके, एच। इसमें स्टैगर्ड फॉर्म आ जाएगी, इस सॉरी गोश फॉर्म आ जाएगी, जिसमें ये स्टैगर्ड फॉर्म तो है लेकिन एक जो बड़ा ग्रुप है, एक दोनों ग्रुप थोड़े पास में आ गए, जिसकी वजह से स्ट्रेन बढ़ जाएगा और थोड़ा सा इससे अनस्टेबल हो जाएगा, स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। अगेन फिर जब देखिए क्या है, ये मैं जो ग्रुप्स हैं 60 डिग्री पे रोटेट कर रहा हूँ, जब ये 60 डिग्री पे किया ये यहाँ पे आ गया। अगेन फिर 60 डिग्री पे रोटेट करता हूँ तो क्या होगा, देखिए ये 60 डिग्री पे रोटेट किया तो यहाँ पे आ गया ये इस तरह से, राइट सी एच थ्री ये सी एच थ्री पीछे वाला H C H three sorry H and H again यहाँ से 60 डिग्री पे करूँगा, ये आ जाएगा। अगेन यहाँ पे 60 डिग्री करूँगा तो क्या होगा? इससे ये दोनों बड़े ग्रुप एकदम, दोनों बड़े ग्रुप एक दूसरे के पीछे आ जाएँगे। Right guys so I hope आपको समझ में आ रहा होगा, इस तरह से करते हैं। नॉर्मल टेंडेंसी आपकी ये होती है। लेकिन अब इस क्वेश्चन में मैंने आपको ये सब क्यों बताया? बेसिकली गाइज जो ये क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा हटके हो जाता है। वो हटके इसलिए हो जाता है क्योंकि नॉर्मली अगर आप देखें कि OH इस ग्रुप में यहाँ पे है, ए एक F बड़ा ग्रुप यहाँ पे है, राइट। सो ये इक्लिप्स फॉर्म है तो ये मोस्ट स्टेबल फॉर्म नहीं हो सकती। अगेन ये इक्लिप्स, ये तो लीस्ट स्टेबल हो गया क्योंकि दोनों H and O F नीचे हैं, तो ये यहाँ पे डिक्रीज हो गया। अब इस ग्रुप में और इस ग्रुप में मुझे बताना है कि मोर स्टेबल कौन सा है। अब देखिए गाइज, अगर आप गौर से देखें, एक OH और एक F यहाँ पे है तो ये एंटी पोजीशन हो गई, और ये एक OH एक F यहाँ पे है तो ये होगी गोश फॉर्म। नाउ यही क्वेश्चन थोड़ा सा एक्सेप्शन मान लीजिए या थोड़ा टिल्ट हो जाता है। जनरली मुझे पता है कि एंटी पोजीशन गोश फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल होती है, राइट। लेकिन इस केस में क्या है गाइज, अगर आप नोट करें, ये जो OH है, OH और यहाँ पे जो F है, इन सबके बीच में एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, राइट। जो यानी जो H है और F है, इसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, हाइड्रो बॉन्डिंग हो रही है। अब ये आप एग्जाम में कैसे पता करेंगे? जब भी गाइस जो भी एटम आपस में, अब मैंने आपको एक क्वेश्चन बता दिया कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से जो आपका मॉलिक्यूल है या कंपाउंड है वो मोर स्टेबल हो गया। यानी इस केस में जो, इस वाले केस में जो गोश फॉर्म है वो ज़्यादा स्टेबल है, एंटी पोजीशन है। Hence our answer is this. अगर आपको इससे जैसा मैं एक क्वेश्चन और कराऊंगा, अगला क्वेश्चन होगा वो। सो इस क्वेश्चन में आपको समझ में आ गया, अगर आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है इस तरह से तो आप यही आंसर टिक करके आएंगे, right guys. So I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि गाइस एफ और एच के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस किस के बीच में बनती है जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता, F O N N, phone सा याद रख लीजिए, राइट। अगर एच है, एफ ओ एन से जुड़े हुए अगर कोई भी हाइड्रोजन्स हैं, राइट, या एच ओ या एच एन, राइट, अगर ये हाइड्रोजन्स हैं तो क्या होंगे, मतलब इन्हीं एटम से जुड़े हुए जो अगर एच हैं दूसरे एच से हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना सकते हैं, right guys. So I hope आपको समझ में आ गया एच बॉन्डिंग का। इसके बारे में मैं दो क्वेश्चन करा चुका हूँ गाइस, उसे देखें आपको और क्लियरिटी आएगी। सो आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आएगा guys. Thank you for watching, like and subscribe, bye.